इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप इंडिया से कतर कैसे आ सकते हो और इधर आके आप कैसे लाइसे बना सकते हो और कौन सी जैसे आप जीसी भी एक्सावेटर ड्राइमिंग करते हो तो उसमें सभी की कितनी सैलरी है इस स्टेप बैस्टेप आपको मैं सब बताऊं ये video हो सकता, 20 लेकिन इस video में मैं आपको सब मेरे को instagram पर message करके, जो मेरे से आप information लेने चाहते हैं, और सब cover कर दू गा इस एक video में, अगर आप भी कोई भी मेरे से information लेनी चाहते हो, तो मुझे instagram पर message कर सकते हो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा मैं वहां पे सभी का रप्लाई करता हूँ अब आप ने अगर कोई भी इंफ्रमेशन लेनी है तो मेरे को वहां पे इस्टाग्राम पर मैसेज कर लेना होप आप अप सभी ठीक होंगे चली जी वीडियो स्टाड करते हैं पहले बात करते हैं कि आप इंडिया से कतर में कैसे आ system आशकते हो अगर आप जेसी भी एक सावेटर जा ड्रैविंग करते हो उस काम में आपको सीधा उसी काम में यह आना है तो उसमें आप कैसे आ सकते हो अगर आपका कोई भी रिलेक्टिव यहां फ्रेंड कोई भी कातर में है वो आपको इंडिया से बुला सकता है आपका वीजा निकलवा सकता है अगर आप IVจะ कोस्ट होती है वो take लाग से लेके 2,000,000 बीच होती है को इस company उती है जहां पर 5-10,000 तभी दे सकती है 5-10,000 मेंगा भी दे सकती है लेकिन 1,500,000 बीच में इतनी cost होती है वीजेगी एक बात मैं आपका और बता दूं कभी भी आप सस्ता विजा मत लो कुछ वीजे हैं बहुत सस्ते भी मिल जाते हैं उसका क्या प्रलूम होता है जब आप कतर में आजाओगे उसके बाद àp आएडी रीन्यूरी होगा बहुत सारी प्रौलम आती है जब आप किसी एजंट से सस्ता वीजा ले लेते हों तो कभी भी आप यह मत सोचना कि वह दो लाक रुपिया मांग रहा है वह वह डेड़ लाक में दे रहा है उसमें फर्क होता है कि बाद में आप जब कतर में आ जाओ आपको तब पता चलेगा आईडी नहीं मिलती है बहुत सारी प्रॉलम होती है कमपणी चेंज क बात बोलने ना कि अच्छी कंपनी का वीजा लेके दो जो मेरा एक साल के बाद वीजा स्टेंड हो जाए कोई प्रावलम ना है एक तो तरीका यह हो गया कि आप अजाद वीजा पर आ सकते हो सिधा अपनी जो आप ट्रेड में आना चाहते हो एक दूसरा मैथड यह है कि आप क के वीजा's के वीजबे आप किसी भी कंपनी में काम करोंगे तो यहां पर रिफर का काम करोओ आपकी सेलरी वी चलता आसकते हो, यह तो मैंने आपको बता दिया कि आप इंडिया से कतर कैसे आ सकते हो, एक तो आजाद का और एक्सावेटर का शावल का लाइसंस बनाओगे की कॉस्ट इधर कम से कम 4000 रियाल आपका खर्चा आजाएगा और इंडिया का वही 80,000 रुपिया होता है अगर आप इधर आपको खुद बनाना होता है चाहिए आप इंडिया से कंपनी के वीज़े में भी आजाएंगे तो आपको यह खुद बनाना पड़ेगा और इसका जो लाइसंस बनाने का प्रसेस है पहले आपका आई टेस्ट होगा और उसके बाद आपका कंप्यूटर क्लास होती है साथ दिन की आपको signal टेस्ट देना होता है वह बहुत असान होता है यह होता है यह सार्फ का से लेफ्ट का टिक मार्क करनी होती है कोई मुश्किल नहीं है ठीक है वह आपको स्कूल वाले अप बनाके दे देंगे तो आप पर त्यारी करो एक दिन आपका टेस्ट होगा फिर उसके बाद आपका जब टेस्ट पास हो जगा 15 से 20 दिन आपको प्रैक्टिकल क्लास होगी जिसमें आपको एक्षावेटर चलाना सिखाएंगे और जेसीबी के लाइसंस के लिए आपको शावल पर ट्र चला सकते हो टेली हंडर भी चला सकते हो अगर आप एक्षावेटर का लाइसंस बना रहे हो तो उस पे आप डोजर चला सकते हो और एक्षावेटर चला सकते हो एक मिशीन और रोतियस पल्ट कटिंग वाली चैन वाली वह चला सकते हो अभी हम बात करेंगे कि इस लाइसंस म बनाने के लिए आप JCB का जा एक्सावेटर का बना रहे हो तो आपको कम से कम दो मन्त लग जाएंगे लाइसस बनाने के लिए ठीक है जी एक बात और जब तक आप लाइसस नहीं बनाओगे आपको कतर में चाहे आप आजाद विजा पर आ रहे हो जब तक आप लाइसस नहीं बनाओगे आपको कतर में कहीं भी काम नहीं मिलेगा तो पहले आपको लाइसेंस बनाना होगा फिर आप काम कर सकते हो जब लाइसेंस आप बना लेते हो तो उसके बाद आपकी सैलरी स्टार्ट होता है चाहे आप जेसी में चलाते हो चाहे एक्सावेटर चलाते हो चाहे रूल चाहिए आप 10 शाल पुराणा इसगी अदर उबरेत्र बाए मिलता है और King gir त्हppy Gope जर आप इधर आके ट्रेलर का लाइसेश बनाओगे ट्रेलर के लाइसन्स पर आपको वही सिग्नल टेस्ट देना पड़ेगा लाइसेंस के लिए और वापका सिगनल टेस्ट पास होगा पिर आपकी किलास बंद्रह उसके बाद आप रोटेस्ट देदेँ हुगे तो आपका गठाने से बनाने में शेलर का लगता है वह कम से इंडिया की एक लाक मान के चलिए इदर शेलर का राइसंस बनेगा लाइसंस रहे है जैसे और यह राए आपको क्तल्ड प 인風ड जाएंगे और वो आप आपको जैसे रूम रेंट आपको देना पड़ेगा फूड का जो आपका खर्चा है मान के जली इंडिया का दस हजार रपिया पांसो इदर का पांच शीसो रेयाल आपका एक मंत का खर्चा है और अगर आप ट्रेलर का लाइसेंस बना रहे हो तो कम से कम आपको शे मीने का खाने का तो जब आपका लाइसेंस बनेगा तब आप काम कर सकते हो आप अजाद वीजा पे हो जितना टाइम आप लाइसेंस बना रहे हो आप कोई भी काम कर सकते हो आप किसी शौम में भी काम कर सकते हो और अगर आप अगर आप अजाद वीजा पे हो तो आपको एक साल के बाद आपको अपनी डी वर्क प्रमट रीन्यू करना होगा जिसका इदर का तीन हजार रेयल लगता है इंडिया का साथ है रुपिया खर्चा आ जाता है वो एक साल के बाद आपको देना पड़ेगा जब आप अजाद विजा पे आपको खुदी काम जोड़ना पड़त होता है सब कुछ खुद करना होता है अजाद विजा पर यह कि आपको कहीं अच्छी सेलरी मिलती है आप काम स्विच कर सकते हैं भी मैं उसके साथ काम करूगा ऐसा होता है और आप इंडिया भी जब आपका दिल करे आप जा सकते हो अगर आप कंपनी में काम करते हो कंपनी म में यह अच्छा होता है कि आपको एक साल के बाद रिन्यू करवाने की जरूरत नहीं है कंपनी खुदी कर देती है तो यह और दो साल के बाद गोर्सट आको दो मेनिकी च्टी मेलते हैं उसका लिश एक स conten payment करते है घौंड करता है मेरे से बहुत जादा कोशा एक हम क्रैस्न रहें हमें कोई ऐसी कंपनी बताओ जो हम इंडिया से आपर आρχा ले और कैमारा अप्रि में लाइस से बना आधें कोई कंपनी रही आप गघ्या है का क्योंकि इदर से ओर रेडी कटर से बहुत सारे कंपनी इन्डीया से बाइससे मुडहाएं करें रा इदर कथ़िंस काम करें इन दि शाल मरन आथें तो अ데ो फिरिकान क्तर के थोड़े देश के बारे में बाते करते हैं इधर क्या कानून है क्या सिष्टम है इस जो आप अगर ड्रिंक करते हो दारू पीते हो वह इधर मत करो क्योंकि एदर पुलिस बहुत जादी है वो यह इल्लीगल है इदर दारू पीना कुछी परकार का निशा करना वो आप मत करो अच्छा है जह अलावनी है इल्लीगल है तो आप यह मत करना इदर कतर में आके हां आप कहीं गोमने जा रहे हो कहीं गोमों कोई प्रावलम नहीं है ठीक आप अभी देखो अभी जनवरी का मंत है मैं टीशल पहना हुआ है क्योंकि इदर ठंड बहुत कम होता है यह गरम देश है इदर गर्मी बहुत जादा होती है और अगर आप अजाद वीजा पे भी रह रहे हो जहां आप कंपनी के वीजा पे भी आपर होगे तो आपको एक रूम के जो आपके पार्टनर है मैं तो आपको यही बात बोलता हूं कि उनसे लड़ाई जगडा मत करो अच्छे से मिल बाट के सभी रो किसी को परेशान मत करो यह इदर रूम में रोगे तो अच्छा महौर रहेगा तो आपको असानी होगी अभी बात करते हैं कि आपको कतर में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए देखिए पहले 2022 में इदर वर्ड कप था फुटबाल का वर्ड कप था तब कतर ने साथ स्टेडियम बनाए थे तो उसमें बहुत जादे वर्कर काम करते थे और उन स्टेडियम के लिए रोड लाइन भी बनवा रहे थे क्योंकि कांड कांड करेगें हैं का मिलसकि अभी आदमीya रहे हैं किसी को क्या सकता है मैं जब कत्र में आया था तो तब भी बोर रहेasses कि काम नहीं है लेकिन मेरे मेरे गिसमत अच्छी थी कि मेरे को काम भी मिला और salary भी अच्छी मिली मेरे एक दो तीन फ्रेंड थे उनको काम अच्छा नहीं मिला तो वो India चलेगे वापिस यह बात ही है कि इदर आप आउगे तो आपको काम मिलेगा आप मैंने बोल दिया कि इसका इतना salary, इतने सेलरी भी ठीक है आदमी कॉल्कुलेट करने लग जाता है इंडिया में हाँ भी मैं तो जान सार पचास आजार रपिया कमानुगा ऐसा कुछ नहीं है इधर आके आपको काम खुद नूर्ना होता है और सब आपकी जो भी टेंचन है वो खुद आपको लेनी पड़ेगी ठीक है और कोई आपका कॉंटेक्ट में वो आपकी हैल्प भी कर देता है क्योंकि जो आदमी पुराना होता है तो उसके पास थोड़ा पता होता है तो वह आपको काम पे लगवा सकता है लेकिन हाँ आपको 50-50 में बोलता हूं कि अभी भी आदमी में आदमी आ रहे हैं सब्सक्राइब कर देना अधे तो यह आप सब बाते ध्यान में रखना ओके जी आपने अगर कोई भी मेरे से इंफोर्मेशन ने नहीं है तो मुझे इस्टाग्राम पर फॉलॉव कर लेना वहां पर मुझे मैसेज़ कर देना ठीक है जी और आप सभी का धन्यवाद जाप तक वीडियो देखने के लिए